Welcome to BeatTheStreet. मैं हूं सीए सुदर्शन भंडारी और आज हम बात करने वाले एक और कॉर्पोरेट गवर्नेंस इशू के बारे में which is related to GMM Pfaudler. इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे कंपनीज, अ, अपनी Concalls के अंदर या फिर मीडिया इंटरेक्शंस के अंदर कुछ कमिटमेंट करता है और उससे कैसे मुकर जाता है एंड उसका क्या इम्पैक्ट है। बेसिकली GMM pfaudler पे ऑलरेडी बहुत सारे रेड फ्लैग्स ऑलरेडी मार्केट में, अ, has been very well noted. So we are just trying to make a note of another red flag today, ठीक है। तो अब अपन जान लेते हैं कि एग्जैक्टली GMM pfaudler में क्या हुआ है, जिसका शेयर प्राइस भी बहुत ज़्यादा फॉल हुआ है। Okay, so let's first understand, go back into the deal. अगस्त 2020 में जीएमएम एक है ना बहुत ही कॉम्प्लेक्स ट्रांजैक्शंस के अंदर एंटर किया था, ठीक है। अगर उस ट्रांजैक्शन को अपन समझे तो बेसिकली मैं अगर आपको सिंपल भाषा में बताऊं तो जीएमएम, अ, अपनी एक, अ, अगर आप देखोगे जीएमएम का एक इंटरनेशनल बिजनेस था, फॉडलर इंटरनेशनल, ठीक है। अ, ये जो अगर आप देख रहे हो ना ये वाला, ठीक है। तो पहले ये फॉडलर इंटरनेशनल जीएमएम की पेरेंट कंपनी हुआ करता था, ठीक है। अगर आप यहाँ पे देखोगे ये GMM pfaudler का, अ, स्टेक इसके पास हुआ करता था। Now what exactly happen, GMM ने क्या किया, एक उल्टा ट्रांजैक्शन किया कि जो GMM pfaudler जो इंडिया में लिस्टेड है वो इसकी पेरेंट कंपनी का स्टेक खरीदेगी और एक जो डिबैग है जो इनका एक प्राइवेट इक्विटी इन्वेस्टर है वो इसके अंदर स्टेक खरीदेगा, प्लस जो पटेल फैमिली है वो इसका अंदर स्टेक खरीदेगी। तो basically if you see, uh, promoters and, uh, P investor are buying one of their holding company along with the listed Indian entity. तो ये ट्रांजैक्शन उस टाइम हुआ था, ठीक है। और उस ट्रांजैक्शन में भी बहुत सारे रेड फ्लैग्स थे which is not the topic of today. But क्या हुआ था कि अब पटेल फैमिली जो कि GMM pfaudler की इंडिया सब्सिडरी है, उसको जब वो इंटरनेशनल बिजनेस में पैसा लगाना था तो उन लोग ने एक ट्रांजैक्शन किया था कि, अम, जब अगस्त 2020 के बाद एक और सब्सिक्वेंटली सितंबर 2020 में they try to sell some shares in the market, offer for sale लेके आए थे वो लोग GMM pfaudler का। तो बेसिकली अगर आप इसको सम-, सादी भाषा में समझोगे तो क्या हुआ था, पहले पटेल फैमिली प्लस डिबैक ने मिलके एक कंपनी के अंदर पैसा लगाया जिसके अंदर GMM pfaudler खुद भी पैसा लगा रहा था, ठीक है। वो थी फॉ-, ये सारे लोग फॉडलर इंटरनेशनल के अंदर पैसा लगा रहे थे, ओके, फॉडलर इंटरनेशनल के अंदर पैसा लगा रहे थे, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हुआ, ये जो पटेल फैमिली थी इसके, इसको अप, इसको अभी यहाँ पे पैसे लगाने के लिए, अ, फंड्स चाहिए था। तो पटेल ने फैमिली ने क्या किया, ज-, जो इनका GMM pfaudler का स्टेक था ना उसको बेचा, ठीक है, कुछ percentage of stake they have tried to sold it, ठीक है, via offer for sale and that too come at a very steep discount. और उस टाइम उस पर भी बहुत सारे कंसर्न्स रेज हुए थे, there were some issues with the short selling also, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हुई थी। But the point is that उस डील के बाद यहाँ पे क्लैरिफिकेशन आया था जिसके बारे में बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बोली गई थी, ठीक है। ये एम्बिट की एक रिपोर्ट है, उसके थ्रू भी मैंने लिया है। तो वहाँ पे अगर आप ये रेड लाइन में पढ़ोगे ना तो वहाँ पे क्या लिखा हुआ है, कि डिबैग एंड पटेल फैमिली का GMM pfaudler जो इंटरनेशनल जो सॉरी जो इंडियन एंटिटी है, जो लिस्टेड है, जिसके शेयर्स आपके पास या मेरे पास है या किसी के भी एक इंडियन इन्वेस्टर के पास है, उसमें जो पटेल फैमिली और डिबैग का स्टेक रहेगा वो लॉक इन रहेगा तीन साल तक 2023 तक। अब ये बात थी अगस्त 2020 और सितंबर 2020 की, तो आप मान के चल सकते हैं कि अगस्त 2023 तक ये डील, ये जो स्टेक था डिबैग के अंदर, डिबैग का स्टेक GMM pfaudler के अंदर जो स्टेक था which amount to around 33%, ये 2023 तक लॉक इन पीरियड में है, ठीक है। And this becomes a very important point. अब यहाँ पे क्या हुआ था, यही लॉक इन पीरियड जो बेसिकली कंपनी ने Concalls में भी बोला था, ठीक है। तो अगर आप देखोगे ये सितंबर 2020 की Concalls है, उसमें भी यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि अगर आप यहाँ पे पढ़ेंगे ढंग से कि locked in will be for the next three years, okay, and no further dilution of the shares will be done, no liquidity event होगा, ठीक है। After three years is completed they will take a call on it, ठीक है। एंड यहाँ पे यहाँ पे एक और चीज़ बोली थी कि डिबैग एक being a private equity investor है, तो हो सकता है वो अपना स्टेक बेचने की कोशिश करेगा but after three years. But यहाँ पे साफ लिखा हुआ था कि तीन साल तक तो वो नहीं बेच सकता है, ठीक है। That has been a question now. अगर आप देखोगे तो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या हुआ था, uh, उसके बाद है ना यही जो बात थी ना सितंबर 2020 में लॉक इन पीरियड की, यहाँ पे इन्होंने अभी रिसेंट अपनी नवंबर चार नवंबर 2022 को एक Concalls करी थी, तब भी उन्होंने यही चीज़ रीइटरेट करी थी कि वो जो स्टेक है डिबैग का और पटेल फैमिली का GMM pfaudler के अंदर वो तीन साल तक लॉक इन पीरियड में रहेगा, ठीक है। बट और यही है ना सीएनबीसी के उन्होंने इंटरव्यू में भी बोला था it will remain locked in. So basically it's clear now कि है ना डिबैग का जो स्टेक था, पटेल फैमिली का जो स्टेक था, मीडिया इंटरेक्शंस Concalls के थ्रू ये पता चल रहा है कि वो तीन साल तक नहीं बेच सकते हैं। बट यहाँ पे क्या प्रॉब्लम होती है, अगर आप इनके शेयर होल्डिंग पैटर्न्स देखोगे, I try to look into the share holding patterns from the September 2022 September 2022, कभी भी कोई भी तरह का स्टेक लॉक इन में गया ही नहीं है। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की वेबसाइट में, क्या इस लिस्टेड एंटिटी के कोई शेयर्स लॉक्ड इन में है, तो they are saying no. Okay, so what exactly it means, मतलब इससे क्या समझ में आ रहा है, तो आप ये समझिए कि पटेल फैमिली एंड डिबैग ने मीडिया इंटरेक्शंस और Concalls में तो बोला कि ये शेयर्स लॉक इन में जाएंगे, जो promoters के और जो डिबैग के स्टेक है which amounts to around fifty percent, उन्होंने बोला कि ये लॉक इन पीरियड में जाएगा, हम नहीं बेच सकते, बट उन्होंने कभी एक्सचेंज को या रजिस्ट्रार को कभी इंटीमेट ही नहीं किया, उस लॉक इन पीरियड को कभी इंप्लीमेंट ही नहीं किया। And more of now if you think like that today, वो आज जो स्टेक है वो अब बेचना चाह रहे हैं। तो बेसिकली उन्होंने कभी उस बात पे खरा ही नहीं उतरा, ठीक है। The point is that they never try to keep the promise of what they said in the con call, which becomes a very important corporate governance question कि कंपनी कुछ भी अगर Concalls में इतनी इंपॉर्टेंट बात बोल रही है which has a very significant bearing on the company and its share price, and अगर आप कंपनी अपनी बातों पे ही खरा नहीं उतर रही है, उसका कोई लीगल कंप्लायंस नहीं कर रही है, the stake should be definitely locked into, ठीक है। And this raises a lot of question. तो अभी रिसेंटली क्या हुआ था, दो दिन पहले की बात है, ठीक है, जो डिबैक प्राइवेट इक्विटी इन्वेस्टर था उसने लगभग अपना सेवनटीन एटीन परसेंट कुछ स्टेक मार्केट में सेल आउट कर दिया है, ठीक है। The press release also came from the GMM Pfaudler, और वहाँ पे एक इंटरेस्टिंग बात थी कि सत्रह अठारह परसेंट स्टेक जो उन्होंने बेचा है वो बहुत सारे म्यूचुअल फंड हाउसेज और पीएमएस और बड़े बड़े इंस्टीट्यूशनल Investors ने खरीदा है। प्लस यहाँ पे वन परसेंट स्टेक पटेल फैमिली भी खरीदेगी। But the point is that वो सत्रह परसेंट स्टेक जो डिबैग ने बेचा है वो तो लॉक इन होना चाहिए था। They should not be allowed to sell as they have promised कि ये जो हमारा स्टेक है तीन साल तक लॉक इन रहेगा based on the agreement they sign in August 2020, but वो कभी इंप्लीमेंट नहीं हुआ and this becomes a question today, ठीक है। तो this raises a lot of question कि ये स्टेक कैसे आपने मतलब बेच दिया, ठीक है। So that is the only key corporate governance issue which has recently we have exposed it now, ठीक है, and it got very much widely circulated into media also, ठीक है। Then if we try to look at GMM Pfaudler की पास्ट हिस्ट्री, तो जो इनकी डील थी ना GMM pfaudler वाली, वो भी बहुत इंटरेस्टिंग थी, ठीक है। उसमें भी promoters were trying to make some money, ठीक है। आ, वो थोड़ा कॉम्प्लेक्स ट्रांजेक्शन था, I don't want to get into that because वो बात बहुत पुरानी हो चुकी है, ठीक है। बट वहाँ पे भी promoters were trying to make some money just like now, ठीक है। उसके बाद इनकी जो वो जो कॉम्प्लेक्स इंटरनेशनल बिजनेस की डील थी वो भी बहुत क्वेश्चंस रेज किए थे। Then वो एक ओ एफ एस आया था, वो भी एक प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन था। Then एक और यहाँ पे चीज़ इंटरेस्टिंग थी कि जो आपको हमेशा समझनी चाहिए, जब भी एक लो फ्लोट कंपनी होती है, सो अगर आप देखोगे तो पहले 75% स्टेक हुआ करता था promoters के पास जून 2020 तक, ठीक है। फिर उन्होंने ओ एफ एस लेके आया, उसके बाद 25% स्टेक उनका कम हो गया। The point here I am trying to say कि जहाँ पे भी लो फ्लोट कंपनीज है, जहाँ पे promoters एंड इंस्टीट्यूशंस मिला के एक बहुत बड़ा चंक ऑफ मनी लेके बैठे हैं या बड़ा स्टेक लेके बैठे हैं, वहाँ पे शेयर प्राइस को मैनिपुलेट एज सच नहीं किया जा सकता, but because of you euphoria and low liquidity stock the price rises. कैसे? अगर आप समझिए कि बाजार में किसी चीज़ की शॉर्टेज होगी तो उसका दाम बढ़ेगा ना। So since if you look at the October 2020 का भी अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न, ठीक है, तो यहाँ पे 56% promoters के पास है, 11 प्लस 5 17% लगभग करीबन एफ आई डी आई के पास है, which will not be going to sell in a near term, ठीक है। तो स्ट्रॉन्ग हैंड्स के पास अगर आप देखोगे तो लगभग लगभग 72-73% स्टेक है, ठीक है। तो पब्लिक में स्टेक बहुत कम है जो फ्रीली अवेलेबल है, फ्रीली ट्रेडेबल है, ठीक है।
अब इसमें ये बात हो जाती है कि जब इस तरह की चीज़ होती है तो शेयर की शॉर्टेज है और इसके कारण शेयर प्राइस ऑटोमेटिकली बढ़ता है, ठीक है। If you see many examples like D Mart और पतंजलि फूड्स, ठीक है, अडानी एंटरप्राइजेज या अडानी ग्रुप्स की जो कंपनीज है, उन सब में यही लो लिक्विडिटी के कारण प्रॉब्लम हो रहा है और इसलिए उनका शेयर प्राइस बढ़ रहा है। So this has led to, अगर आप देखोगे जैन 2018 से लेके अभी तक का, इसमें एक स्टीप राइज इन शेयर प्राइस देखने को मिला है। Though if you see this business is really really good, ठीक है। Now I try to you all have a one question, ठीक है, कि क्या GMM Pfaudler is a good bet और नॉट, ठीक है। तो यहाँ पे uh, Deepak Shenoy recently posted about on his YouTube channel that it is a case of force selling, ठीक है। And I try to put it like that कि ये एक फोर्स सेलिंग का केस हो सकता है। फोर्स सेलिंग माने क्या होता है, जब आप बिना बताए, मतलब it's what not at all earlier plan, ठीक है, और एकदम से आपको ऐसा एक एग्रेसिव इवेंट हो जाता है जिसके कारण शेयर प्राइस बहुत ज़्यादा करेक्ट हो जाता है, जितना करेक्ट होना भी नहीं चाहिए था, ठीक है। Because of some unexpected events share price corrected much higher than expectations, ठीक है, तो उसमें फोर्स सेलिंग बोलते हैं। अब force selling is a different concept all together. उसमें बहुत बार क्या होता है, जब मान लीजिए promoters को प्रॉब्लम है, promoters के घर में कोई इशू है, फाइनेंशियल इशू है, ठीक है, और उनकी बैलेंस शीट में प्रॉब्लम है, या lenders are trying to sell it, कोई प्लेज शेयर की सेलिंग कर रहा है, तो वो फोर्स सेलिंग कहलाता है, ठीक है। फोर्स सेलिंग का एक मेन मुद्दा ये होता है कि फोर्स सेलिंग कभी भी कंपनी के बिजनेस या फिर कंपनी की परफॉर्मेंस के कारण नहीं हो रहा है, then only you can say कि फोर्स सेलिंग है, ठीक है। तो GMM Pfaudler has done quite good job as of now, ठीक है, इन टर्म्स ऑफ बिजनेस या anything like that, operationally and financially. तो यहाँ पे ये रीज़न तो है नहीं कि जीएमएम के बेसिकली बिजनेस में प्रॉब्लम है इसलिए डिबैग अपना स्टेक बेच रहा है, नहीं। बट यहाँ पे एक और चीज़ आप देखोगे तो इवन जब डिबैग का स्टेक बेच रहा है तो वन परसेंट स्टेक पटेल फैमिली भी खरीद रहा है अभी, ठीक है। सो प्रोबेबली वो डील की अभी न्यूज़ नहीं है कि कितने मार्केट प्राइस पे या कितने वैल्यूएशन पे वो कर रहा है डिबैग एंड प्रमोटर इंटर से जो ट्रांसफर हो रहा है। But the point is that if they are doing at current market price it may make a case of a good यहाँ पे बेट। तो अगर आप देखोगे, सो इफ़ यू सी, अगर यहाँ पे इसका पी रेशो भी देखते हो तो 47 के आसपास है, it's a high P P ratio stock. But the point which I am trying to say, अगर आप इसका एक साल का प्राइस देखते हो, which generally used to be trading at around 2000, 1900 rupees, now significantly stock has fallen to 1700 in just one day, ठीक है, 20% का लगभग इसमें लोअर सर्किट लगा था and price has obviously rebounded somehow from that low, ठीक है। तो it makes a sense that you can do some bottom fishing And if it is a case, really a case of force selling, then you would be able to make some money. या डेफिनेटली आप ये कभी मत सोचिएगा कि ये उन्नीस सौ रुपये था, अभी सोलह सौ आ गया है तो सोलह सौ से वापस उन्नीस सौ रुपये जाएगा। डेफिनेटली प्रमोटर ने एक स्टेक बेचा है तो उसका ये थोड़ा नेगेटिव, uh, माहौल रहेगा, there is some pressure on selling price. But पहले आप ये चीज़ देखिए कि अगी-, अगर अभी ये भाव इसका सोलह सौ पचास रुपये चल रहा है, ठीक है, अ, सोलह सौ पचास रुपये के आसपास चल रहा है, fifteen percent it has seen a fall. पहले तो आपको ये देखिए फोर्स सेलिंग में अगर बाइंग करनी है, ठीक है, फोर्स सेलिंग होने के बाद बाइंग करनी है, तो फर्स्ट यू सी ये स्टॉक रिबाउंड हो रहा है क्या। मंडे को अगर ये वापस पाँच दस परसेंट और करेक्ट हो रहा है तो it is not a case, then you should wait, ठीक है। सबसे पहले आप ये देखिए इसके बॉटम से पाँच या दस परसेंट का, अ, अपवर्ड मूवमेंट स्टार्ट होता है क्या, तो सोलह सौ पचास के पहले इससे सत्रह सौ पे आने दीजिए, then you make your bet, ठीक है। थोड़ा बहुत प्राइस और वॉल्यूम एक्शन देखिएगा, आपको वहाँ पे ऑलरेडी इसके बारे में समझ में आने लग जाएगा कंसिडरिंग सम टेक्निकल्स, ठीक है, कि it is not a case. And यहाँ पे एक बॉटम फिशिंग हो रही है, some people are also buying, ठीक है। एंड एज ऑफ नाउ जो अभी प्रमोटर ने स्टेक बेचा है वो बेसिकली इंस्टीट्यूशंस ने खरीदा है, तो इतनी सप्लाई तो बड़ी नहीं है। तो या you can make some short term money, like कि सत्रह सौ रुपये पे लेके you can try to exit at nineteen hundred और eighteen hundred rupees. So this is a case because I am just trying to explain your concept so that you would be able to make out of it and you can apply the case of force selling and how to make money out of force selling, uh, you know, in these kind of special situations. So this is all what I want to say, ठीक है। If you haven't subscribed to our, uh, Twitter channel, then you should please follow us on the Twitter, because जहाँ जितने भी हमारे corporate governance के issues हैं, recently we also posted on Paytm buyback and we are trying to make a video on Concalls कि किस तरीके से Concalls में management झूठ बोल रहा है। We are also trying, which has we already posted on Twitter, ठीक है। एंड फर्दर कोई भी डिटेल जो हमें GMM से रिलेटेड डालनी रहेगी, we will be posting out on our, uh, Telegram channel, which is an automated news feed. So you should definitely subscribe. It is one of the best investing tool you would ever have, ठीक है। आप just try to look it into it, आप ज्वाइन कीजिएगा and I can promise you that you will not regret after joining in it, ठीक है। तो प्लीज़ सर्च कीजिएगा Telegram पे BEAT THE STREET, you please join there. It is an automated news feed and a worth looking it at that kind of a tool, ठीक है। So that's all from my side. Uh, if you like this video, please try to share as much as you can so that other peoples would be aware about the corporate governance issues. And definitely यहाँ पे एक और चीज़ है कि promoters पे you cannot trust it now, ठीक है। You cannot trust what management is saying in the con call, so that becomes a definitely an issue, ठीक है। But yeah, uh, it can be a good opportunity to bet for a short term. So that's all from my side. If you like this video, please share and subscribe to our channel, and thank you so much.